Welcome to lockdown 3.0। आज मुझे मार्केट जाना पड़ा कुछ सामान लाने के लिए, और तो मैंने सोचा कि अब जब जा ही रहा हूँ तब थोड़ा सा वीडियो भी कर लूँ, क्योंकि मुझे समझना था कि गवर्नमेंट ने जो बोला है social distance फॉलो करने के लिए वो एक्चुअली में फॉलो हो रहा है या नहीं। तो इस वीडियो को आप आखिर तक देखिए और अपने आप ही आपको अंदाज़ा आ जाएगा कि एक्चुअली में social distance हो रहा था या नहीं हो रहा था। ये है agartala का gol bazar मार्केट। ये agartala का सबसे बड़ा बाज़ार है जहाँ पे आपको सामान मिल जाएगा होलसेल में और रिटेल में, और गंदगी भी मिलेगा। अभी एक तरफ तरफ से गवर्नमेंट ने बोला है कि आप रास्ते पे स्पिट नहीं कर सकते, लेकिन ये मार्केट इतना ज़्यादा गंदा है, इतना ज़्यादा कंजेस्टेड है कि यहाँ पे एक बहुत ही गंदा स्मेल आता है और कोई भी यहाँ पे आके स्पिट ज़रूर करेगा। आप इस मार्केट को देख के बोल सकते हैं कि ये क्लीन है, ये सैनिटाइज़ किया गया है, कुछ भी एक्शन नहीं लिया गया है अभी तक। लोग मास्क भी नहीं पहनते ठीक से। इस वीडियो में आगे आपको दिख जाएंगे बहुत सारे लोग जिन्होंने मास्क पहना है लेकिन मुंह के नीचे ढक के रखा है, पूरा मुंह नहीं ढका है उन लोगों ने, और बहुत सारे लोगों ने मास्क भी नहीं पहना। और आप जो हालत देख रहे हैं मार्केट का, इससे देख के बिल्कुल नहीं लगता कि एक social distance का कोई फैक्टर है जो गवर्नमेंट ने बोला है फॉलो करने के लिए। और लोग बहुत ही आराम से मार्केट में आ रहे हैं। ये जो आप देख रहे हैं वो लाइव आज ही ये वीडियो शूट किया गया था। मैं गया था मार्केट में कुछ सामान लेने, तब मैंने ये वीडियो शूट किया था। और आप देखिए ये जो बंदा है इसने मास्क भी नहीं पहना। तो ऐसे बहुत सारे लोग आपको मिल जाएंगे, दिख जाएंगे जो लोग मास्क नहीं पहनते हैं। तो ये सवाल है सबसे कि क्या ये सही हो रहा है? जब agartala में इतने ज़्यादा केसेस आ गए तो क्या ये सही हो रहा है और क्या सही डेटा रिपोर्ट हो रहा है गवर्नमेंट के पास? क्योंकि अब देखिए मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। ये है आज का न्यूज़पेपर इंडियन एक्सप्रेस, जिसमें ये बोला है कि Tripura 24 fresh cases at BSF camp, total count 86। और दूसरी तरफ है my gov dot in का ये website, okay, government of India. तो यहाँ पे त्रिपुरा का टोटल केस रिपोर्टेड है 65। ये आज के डेट का वीडियो है, तो आज के डेट में ये वीडियो लिया गया है और ये है करंट डेटा स्टैटिस्टिक्स। तो आप खुद सोचिए कि क्या करेक्ट रिपोर्ट दे रहे हैं गवर्नमेंट, कमेंट में ज़रूर बताइए। Thank you.